अधान मंतिजी अधानिय अध्यश्मावद है यह सदन का सोभाग्य है कि आप दूसरी बाद इस आशन का दिराजमान हो रहे हैं आपको और इस पूरे सदन को मेरी तरब से मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ अधे अध्यश्मावद जी मेरी तरब से आपको शुप कामना है लेकिन इस पूरे सदन की तरब से भी आपको अनेक अनेक शुप कामना है अम्रत काल के इस महत्वपूर कालखन में दूसरी बाद इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दाईत आपको मिला है और आपका पांच वर्ष का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सब का विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सब का मारदर्शन भी करेंगे और देश की आशा आपके छाय पूर्ण करने के लिए ये सदन अपना दाईत को निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी का रहेगे अधेने देख जी हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि मिनम्रा और व्यहवार कुशल व्यक्ति सभल सहाज रिस्त्र होता है और आपको तो उसके साथ साथ एक मिठी मिठी मुष्कान भी मिली हुई है आपके चहरे को ये मिठी मिठी मुष्कान पुरे सदन को भी प्रसंद रखती है, मुझे विश्वास है, आप हर कदम पर नए प्रतिमान, नए किर्थिमान गड़ते आये हैं, अठारवी लोकसभा में, स्पीकर का कायरभार दुस्तरी जार सभालना है, यह अपने आप में बया नया रिकॉर्ड बनते हम देख रहे हैं, स्री बलराम जाफर जी, वो पहले ऐसे अध्यक्स देख जिन्होंने पांच साल कायरकाल पूरा करके, फिर दुबारा उनको स्पीकर बनने का अवसर मिला था, उसके बाद आप हैं, जिन्हें पांच साल पूर्ण करने के बाद दुबारा इस पत्पर आसिर होने का अवसर मिला है, गत बीच साल का एक ऐसा कालखन रहा है, कि जादा तर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं, या तो जीत करके नहीं आये हैं, आप समझ सकते हैं, कि स्पीकर का काम कितना कथी है, कि उसके लिए दुबारा जीतना मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप जीत करके आए हैं, इसके लिए एक नया इत्याहत आपने कड़ा है, आदरिनिया देख जी, इस सदन में, ज्यादा तर हमारे सभी माननिय सामसर्थ, आप से परिचित हैं, आपके जीवन से भी परिचित हैं, और पिछली बार मैंने इस सदन में आपके समझ में काफी कुछ बाते हैं, रखी भी थी, और मैं आज उसको दोहराणा नहीं कहाता हूं, लेकिन मैं एक सांसत के रूप में, और हम सभी सांसत के रूप में, आप जिस प्रकार से एक सांसत के नाते काम करते हैं, ये भी जानने योग्य हैं, और बहुत कुछ सीखने योग्य हैं, मुझी भी स्वास है कि आपकी कारशा है लिए, एज़र सांसत भी, हमारे जो first timer सांसत है, हमारे युवा सांसत है, उनको जरूर प्रेना देगी, आपने अपने कारक्षेत्र में संसद्य क्षेत्र में स्वस्त मां और स्वस्त सिशु एक कमिट्मेंट के साथ जो अभ्यान चलाया है और सुपोशित मां इस अभ्यान को आपने जिस प्रकार से अपने क्षेत्र में प्राथमित्ता दे करके खुद को इन्वाग करके किया है व आपने कोटा के ग्रामिट छेत्रों में है, हॉस्पिटल नॉन बिल्स ये भी एक मानव सेवा का उत्तम काम, जो राजनिती कामों के सिवाय करहें वाले कामों में आपने चुना है, वो भी अपने आप में गाउं गाउं लोगों को स्वात्र सेवाय पहुचाने में मदद कर र कंबल, मौसम के नुजार चाता की जरोते चाता, जूते, ऐसे अनेक सुविधाएं, समाज के आखरी तपके के जो लोग हैं, उनको खोज-कोर्तित के पहुचाते हैं, खेलों में प्रोच्छान देना आपके खेत्र के युवकों में, या अपने एक प्राफिक्ता के रूप से काम उठाया हैं, आपके पिछले कालकाल में, सत्रहवी लोगसभा में, मैं कहता हूं कि संसदिय इतिहास का वो स्वानिम कालखन रहा है, आपके अद्धिक्ष्था में, संसद में जो अइतिहासिक निर्ने हुए है, आपके अद्धिक्ष्था में, सदन के मादम से जो सुधार हुए है, ये अपने आप में, एक सदन की भी और आपकी भी दिरासत है, और भविश में, सत्तरवी लोकसभा के समंद में जब विश्टेशन होंगे उसके विशे में लिखा जाएगा तो भारत के भविश्य को नई दिशा देने में आपके अद्धिक्सता वाली सत्तरवी लोकसभा की बहुत बड़ी भुमिका रही है आद्धिक्सता वाली सत्तरवी लोकसभा में नारी शक्ति मंदन अदिनियम 2023 जम्मु कश्विक उनरगठन विदेयक भारतिय न्याय सहिता भारतिय साच्छबिल भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता सामाजिक सुरक्षा सहिता डिजिटल परस्टनल डेटा प्रोटेक्षन बील मुसलिम महला विवा अधिकार सुरक्षन विदेयक ट्रांसजेंडर परस्टन्स प्रोटेक्षन अब राइट्स भीन तन्यूमर प्रोटेक्षन भीन डारेक्ट टैक्स विवाद से विश्वास विधेट सामाजिक आर्थिक और राष्ट्य महत्पक है अचे कितने ही महत्पपून एत्यासिक कानून 17 भी लोग सभा में आपकी अधिक्स्ता के अंदर इस सदन्य पारित किये हैं और देश के लिए एक मजबूत निव बढ़ाई है जो कारिया आज हादी के 70 साल में नहीं हो हैं आपकी अधिक्स्ता में इस सदन्य इसको करके दिखाया आदर्णिय गजी लोग कंत्र की लंबी आत्रा में कई पड़ावाते हैं कुछ अउसर ऐसे होते हैं जब हमें किर्टिमान स्थापित करने का सवभागी मिलता है सत्रवी लोगसभा में उपलग दियां मुझे पूरा विश्वास है देश आज भी और भविश्य में उसका गवरव करेगा आज देश अपनी अकांच्छाओं की पूर्ति के लिए भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में जब हर तरह से प्रयास हो रहे हैं मैं मानता हूं कि ये नया संसद भवन भी हम्रित काल के बविश्य को लिखने का काम करेगा और वो भी आपकी अधिक्स्ता कि नए संसद भवन में हम सबका प्रवेश आपकी ही अधिक्स्ता में हुआ और आपने संसदिय कारप्राई को प्रभावी और जिम्मेदार बनाने का कई महत्वकुन फैसले लिए है और इसलिए लोग तंत्र को मजबूती देने में मदद मिली है लोग सबा में हम पेपर लेज डिजिटल व्यवस्ता से आज काम कर रहे हैं पहली बार आपने सभी मान्य संसदों को ब्रिफिंग के लिए एक व्यवस्ता खड़ी की इस सभी मान्य संसदों को भी आवशक रेफ्रेंस मट्रियल मिला उसके कारण सदन की चर्चा अधिक पुष्ट हुई और यह आपका एक अच्छा इनिसेटिव था जिसने संसदों मे मैं भी विश्वास पैदा किया घा मैं भी कुछ कह सकता हूं मैं भी अपने तार के देश सकता हूं तो एक अपने अच्छी व्यवस्ता को विख्षित किया है और यह देख जी जी ट्वेंटी भारत की सभलता के महत्रपों प्रष्ट है लेकिन बहुत कम चर्चा हुई है व जो पिठासीन अधिकारी है स्पीकर्स हैं उनका सम्मेलन आपके अधिक्ता में हुआ और अब तक की ट्वेंटी के जीतने सम्मेलन हुए उसमें ये ऐसा अवसरताग दुनिया के सरवाधिक देश आपके निमंत्रन पर भारत आए और बहुत ही उत्त्म प्रकार के निर्णे उस समीट में हुए और उसने विश्व में भारत की लोकतंत्र की जो प्रतिष्ठा है उसको गवरव देने में बहुत बड़ा रोल अदा किया है अधर्य अधर्य जी यह हमारा भवन यह सिर्फ चाप दिवारे नहीं है हमारा यह संसत एक सो चालीस करोड देश वाश्यों की आशा का केंद्र है संसत की कारिवाई जबाब देही और आचरा है हमारे देश वाश्यों के मन में लोकतंत्र के प्रतिश उनकी निश्ठा है उसको और अधिक मजबुद बनाता है आपके मारदर्शन में सत्रह भी लोकसभा उसकी प्रोडक्टिविटी पचीस साल के हाइस लिवल पर 97 परसंट रहे और इसके लिए सब मानिय सदस तो अभिनंदर के अधिकारी है लेकिन आप विशेश अभिनंदर के अधिकारी है कोरोना जैसे मुश्किल कालखन में आपने हर सांसद से व्यक्तिकत फोन पर बात करके उनका हाल पूछा कहीं किसे सांसद की बिमारी की खबर आई तो आपने सदन के अधिक के नाते व्यक्तिकत उसके चिंता की और वो सभी दल के सांसदों से जब मुझे सुनने को मिलता था मुझे बड़ा गर्व होता था कि जैसे आप इस सदन के परिवार के मुख्य के रुप में उस कोरोना काल में भी व्यक्तिक के चिंता करते हैं कोरोना काल में भी आपने सदन का काम रुपने नहीं दिया सांसदों भी आपके हर सुझाव को सर आंखों पे चड़ाया किसी को उपर बैठने के लिए कहां तो वो महां जागे बैठा किसी को दूसरे जगा भी जागे बैठने के लागा वो भी बैठा लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया लेकिन आपने यह फैसले की उसका परणाव है कि हम उस कठीन कालखन में भी कार्य कर पाए और ये खुशी की बात है कि कोरोने काल में सदन ने 170 परसंट प्रोड़क्टिविटी यह अपने आप में दुनिया के लिए बहुत बड़ी ख़बर है हादनिय अद्देग जी हम सब चाहते हैं कि सदन में आचरान सदन के नियमों का पारान हम सब करें और आपने बड़े सटिक तरीके से संतुलिक करें और कभी कभी कठोरता के साथ भी फैसले लिये हैं मैं जानता हूं कि ऐसे निर्ने आपको पीडा भी बेते है लेकिन सदन की गरीमा और व्यक्तिकत पीडा के उप में आपने सदन की गरीमा को पसंद किया और सदन की परंपरा को बनाने का प्रयास किया यह साहस्पूर काम के लिए हैं आदर्यन अद्देग जी आप अभिनान्दन के अधिकारी हैं मुझे भी स्वास है आदरिने देख जी आप तो सफर होने ही वाले लेकिन आपकी अद्धेश ताम है ये अठारवी लोग सभावी बहुत सभलता पूर्वक देश के नागरिकों के सपनों को फूर्ण करीगी मैं फिर एक बार आपको इस महत्वपूर्ण दाइत्व के लिए और देश को विकास की नई उचाहियों पर ले जाने वाले इस सदन के अद्धिक्ता के लिए रजय से बहुत-बहुत सुब्तामनाई देता हूँ बहुत-बहुत-बधाई देता हूँ